रादे रादे जश्री कृष्णा ओम सायराम कैसे हैं आप सब हमेशा की तरह हंसते खेलते और मुंस्कुराते जी हां हंसते खेलते और मुंस्कुराते ऐसे ही रहा करो जैसे कि आप सब जानते हैं कि भुजाई ने नर्सी जी को घर से निकाल दिया गाउं में भी कोई आसरा नहीं देता, अब नर्सी जी पहुँच जाते हैं तपस्या करने, वहाँ उन्हें बोले जी का शिवलिंग दिखता है और एक पाउं पे खड़े होकर बोले जी की तपस्या करते हैं नर्सी जी, प्रसन होने के पश्चात, बोले जी अपनी कहानी बता बताते हैं क्योंकि नर्सी जी कहते हैं मुझे और कुछ नहीं चाहिए, केवल राधा क्रिशन के दर्शन करा दीजिए, आप बोले जी राधे क्रिशन के दर्शन किस प्रकार से होंगे, उस सब का विस्तार से नर्सी जी को बताते हैं, कहते हैं कि एक दिन क्या होता है नर्स जब मैं केलास परवत पहुँचा तो मैं क्या देखता हूँ कि पारवती जी मेरी धरम पतनी पारवती जी नर्सी वो इतनी खुबसूरत इतनी खुबसूरती से तयार हुई कि मैं क्या बताओं मैंने देखा तो मैं देखता ही रह गया कि वाँ, क्या बात है पार्वती जी, अरे इतने खोसुरत तो आप शादी में भी त्यार नहीं हुई, आज कहा जाने का विचार है जो इतना श्रिंगार, इतने जेवरात? पार्वती जी बोली, भोले जी, मैं व्रिंदा बन जा रही हूँ, ठाकुर जी की रास की लिला देखने, भोले जी कहते हैं, ठाकुर जी की रास की लिला, उसमें ऐसा क्या है? पार्वती जी कहते हैं की अरे ये पूछो, उसमें ऐसा क्या नहीं है? सबसे पहले तो भोले जी, आपको मैं बताऊं तो ठाकुर जी का एक दम खुबसूरत रुप निहारने और देखने को मिलता है, दूसरा राधा, रुकमन, उनकी अन्य गोपियां, रानियां सब करती हैं, रास की लीला वो देखने लाइक, उन सब के बीच में हमारी ठाकुर जी होती हैं, जो अदभुद निर्थ्य करती हैं, वही नजारा होता है देखने का, पुले जी कहते हैं, अगर ठाकुर जी इतने खुबसूरत लगते हैं, पार्वती जी, तो तुम अकेली क्यो जाओगी, मैं भी चलता हूँ न, जब ठाकुर जी इतनी रानियों के साथ, गोपियों के साथ, राधा रुकमन के साथ निर्थे करेंगे, तो अरे, मैं तुम्हारे साथ निर्थे कर लूँगा, अब तो पार्वती जी नराज होगी, कहती है, भुले जी, मैं आपको बिल्क पर पुर्शों का जाना वर्जित है, यानि ठाकुर जी के सिवा, दूसरा कोई पुरुस नहीं होगा, होगी, तो केवल गोपियां, अब ठाकुर जी का रूप भी देखना है, और अन्य पुरुश भी नहों, ये कैसे हो सकता है, महराज, भुले जी कहते हैं कि तुम इतनी रात को जाओगी, तुम्हें कोई न कोई तो चाहिए न, मैं चलता हूँ न, परवती जी कहते हैं, भुले जी, मैं शक्ती, मैं सब पे भरी, फिर कहते हैं, भुले जी कहते हैं, नि वो तो ठीक है, परवती जी पर इतना जेवर भी तो तुमने पहना है कितने गहने पहने हैं और अकेली जाओगी कोई साथ में तुम्हारे साथ होना चाहिए ना परवती जी कोई परवती जी कहती है भोले जी मैं अपने रक्षा खुद कर लूगी आप शिंता मत करो अब जब देखते हैं भोले जी कि मेरी किसी भी तरीके से कोई भी बात बन ही नहीं रही तो भोले जी कहते हैं पहरवती जी मैं उस रास की लीला में जाना चाता हूं ठाकुर जी का वो रूप वो निर्थय देखना चाता हूँ किसे भीतर है मुझे वो दिखा दू अब जब भूले जी ने हाथ चोड़ लिये तो पारवती जी पतनी है उन्होंने एकदम भूले जी के हाथ पकड़ लिये और कहा भूले जी या आप क्या कर रहे हो भूले मेरे को भी देखना है ठाकुर जी का जो रोप जो निर्थय तुम ने बताया है इतनी प्रशंसा तुम नहीं की है तो मेरे इच्छा है कि मैं भी जाओं मैं देखना चाहता हूँ अब तो भूले जी ने कहना शुरू किया कि मुझे एक युक्ति सुझ रही है महीलाएं तो जा सकती है न गोपी बन के बोली हाँ तो तुम मुझे गोपी बना दो बस सबको बोल देना कि मैं तुम्हारी सहेली हूँ असलियत मत बताना अब परवती जी हसे तो हसे बोले जी कहते हैं परवती ऐसा मैंने क्या कह दिया जो तुम इतना हस रही हो कहते हैं हसो नी तो क्या करूं बोले जी आप भी खोव हो जानते हो आप गोपी बनाँ ये सब नहीं नहीं मुझसे ही नहीं होगा बोले कोशिस तो करो अब भुले जी बहुती प्रेम से कहते हैं तो परवती जी कहते हैं अच्छा ठीक है मैं तुम्हारे लिए कोशिस करती हूँ कि तुम्हें मैं गोपी बना दू बोले हां बना बनाओ सारे जो बाल थे वो सब का जूड़ा बनाती है घागरा चोली बनाती है उपर से पूरा धग देती है अब सोचिए कि भोले जी के शरीर में चंदा मामा गंगा जी साप बीच्छू लगबग सब कुछ जो धूनी लगाते हैं भसम लगाते हैं वो सब अब भोले जी की तयारी मोंड रूप से कर दी गई उन्हें गोपी बना दिया गया अब पारवती जी ने खा भोले जी चल की दिखाओ जब वो चले तो धम धम भोले भोले जी ये चाल अगर तुम आदमियों जैसी चलोगे तो कहां से गोपी लगोगे कोशिस करता हूँ पारवती थोड़ा रुको बोले हां अब पारवती जी गोपी की तरह चलाती हैं से धीरे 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 बोले ठीक है चलिते हैं तो बोले हाँ आप ठीक है दूसरा पारवती जी कहती हैं कि देखो भोले जी आप जब वहाँ पहुंचोगे न तो मैं स्परस्ट रूप से कह देती हूँ कि पहला तो आप मुह नहीं उभारोगे किसी को भी अपना चेहरा नहीं दिखाऊँगे बोले ठीक है नहीं दिखाऊँगा दूसरी चीज तुमारी आवाज सब पहचानते हैं और ठाकुर जी तो खास तोर से तो तुम मुह बिल्कुल नहीं खोलोगे यदि वो कोई प्रशन करेंगे तो जवाब मैं दूँगे बोली ठीक है इतनी सी तो बात है वो कुछ पूछेंगे तुम जवाब दे देना मैं तो सिरह लाता रहोंगा बोले हां बस आपको सिरही लिह लाने जब वो कुछ पूछें बस इस से ज़ादा नहीं बोले ठीक है अबिस्तरी के से भुले जी गोपी बन कर पार्वती जी के साथ चल पड़े विरिंदावन। विरिंदावन में जब वो पहुंचे तो ठाकुर जी का जो रूप था वो बहुत ही खुपसुरत था। पार्वती जी ने भुले जी को जो गोपी बनी हुई थी एक पेड के नीचे खड़ा कर दिया। कि तुम चुपचाप यहां खड़ी होकि ठाकुर जी को निहारते रहो, निर्ते देखते रहो, प्रन्तु करना कुछ नहीं। भुले ठीक है, अब ठाकुर जी निर्ते कर रहे हैं और भुले जी देख रहे हैं, एक टक उनको देख रहे हैं, उनकी खुपसुरती को निहार रहे हैं। अब निर्ते के बीच क्या होता है हम, कल करेंगे, कल देखेंगे कि ठाकुर जी, ठाकुर जी की नजर जब भुले चीपे पड़ती है, तो पारवती जी क्या करती हैं, तब तक के लिए मैं दर्शन शर्मा, मेरी वानी को विराम दीजिए, आप से कल फिर मिलती हूं, रादे जे शरी क्रिष्ना, ओम साइराम अपना क्या रखिये।